बुलेट ट्रेन परियोजना एक ऐसी परियोजना जो देश को गति देगा। एक और चीज हम आपको बता दें, बुलेट ट्रेन परियोजना की जब हम बात करते हैं तो गुजरात में जिस तरीके से जबरदस्त काम चल रहा है उसको यहां पर दिखाने की कोशिश की गई है। प्रगति मैदान में जो अंतर्राष्ट्रीय मेला चल रहा है उसमें भारतीय Railway के स्टॉल पर या भारतीय Railway के जो प्रदर्शन हैं उसमें बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के काम को बखूबी दिखाया गया है। कई बार हमने आपको दिखाए हैं किस तरीके से स्पैन बनाए जाते हैं, गर्डर लॉन्चिंग कैसे होती है, और आज हमारे पास सुनहरा मौका है, हम आपको एक साथ दिखाएंगे कि किस तरीके से बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट में इस समय काम चल रहा है और ये काम जबरदस्त है, निश्चित तौर पर जबरदस्त है। चलिए हम आपको बताते हैं आखिरकार हो क्या रहा है। यहाँ पर इस पूरी एक्टिविटी को हम आपको दिखाना चाह रहे हैं। यहाँ क्या किया जा रहा है इस समय की अगर हम बात करें तो गर्डर लॉन्चिंग का काम है, साथ ही साथ यहाँ पर वायाडक्ट बनाया जा रहा है। और एक और चीज मैं बता दूं, 508 किलोमीटर लंबे रास्ते का ज्यादातर हिस्सा हम कह सकते हैं एलिवेटेड है, तो एलिवेटेड वायाडक्ट बनाया जा रहा है, जबरदस्त तरीके से बनाया जा रहा है। किस तरीके से काम हो रहा है वो हम आपको इस मॉडल के जरिए दिखाएंगे। यहाँ पर हम अपने कैमरामैन से कहेंगे वो दिखाएं कि ये जो रिबार यार्ड बोला जाता है यहाँ पर क्या किया जाता है। यहाँ पर होता यह है कि जो सरिया है उसको काटा जाता है और जो सरिया है उसके अलग-अलग हिस्से करके उसके बाद इसमें हम कह सकते हैं कास्टिंग के लिए यहाँ पर लाया जाता है। कास्टिंग के लिए जो, अ, पूरा का पूरा सांचा बन जाता है, उस सांचे को यहाँ पर दिखाया गया है कि ये सांचा बन गया और ये सांचा बनने के बाद इसमें कंक्रीटिंग की जाती है, इसमें कंक्रीट डाला जाता है, मोल्ड बनाए जाते हैं। तो फुल स्पैन मोल्ड यहाँ पर दिखाए गए हैं, जगह जगह दिखाया गया है कि किस तरीके से। और प्री कास्ट प्लांट भी है यहाँ पर, जैसे कास्टिंग की जाती है, प्री कास्टिंग होती है, उसको भी यहाँ पर दिखाया गया है। और जब ये बन जाते हैं तो हम कह सकते हैं full span girder stacking area में ले आया जाता है। यहाँ पर ये पहुंच जाते हैं, full span girder stacking area को यहाँ पर दिखाया गया है। अब यहाँ पर जब ये पहुंच जाते हैं, 40 मीटर लंबे स्पैन यहाँ पर जब पहुंचते हैं तो उसके बाद इसको लॉन्चिंग गैंट्री पर ले जाया जाता है। लॉन्चिंग गैंट्री या ब्रिज गैंट्री भी जिसको बोला जाता है। तो यहाँ पर, अ, लॉन्चिंग गैंट्री को दिखाया गया है कि किस तरीके से जो बड़े-बड़े गर्डर हैं उनको बड़ी आसानी से उठाकर ऊपर रखा जाता है। इस लॉन्चिंग गैंट्री की अगर हम बात करें तो ये भारी भरकम वजन उठा सकती है। आप समझ सकते हैं 800-900 टन का वजन उठाने के लिए इसमें ताकत होती है और इसको उठाया जाता है। और उसके बाद हम कह सकते हैं कि सेल्फ प्रोपेल्ड मॉड्यूलर ट्रांसपोर्टर, जिसको कई बार हमने आपको दिखाया है कि इसमें ढेर सारे पहिए होते हैं, 216 पहिए की ये गाड़ी होती है जिसके ऊपर भारी भरकम जो स्पैन है उसको रखा जाता है। तो यहाँ पर जिसको हम सेल्फ प्रोपेल्ड मॉडुलर ट्रांसपोर्टर बोला जाता है और उसके बाद धीरे धीरे करके इसको आगे पहुंचाया जाता है और ये काम बड़े आहिस्ता आहिस्ता किया जाता है, क्योंकि इसमें कोई भी जल्दबाजी पूरे पूरे प्रोजेक्ट को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकती है। तो ये जो रखने का काम है उसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। यानी बुलेट ट्रेन में किस तरीके का काम हो रहा है उसको अगर आपको समझना हो तो निश्चित तौर पर यहाँ पर आकर उस चीज़ को आप समझ सकते हैं। क्योंकि कई लोग पूछते हैं बुलेट ट्रेन में हुआ क्या, बहुत से लोग कहते हैं बुलेट ट्रेन में तो कुछ हुआ ही नहीं, कभी चलेगी नहीं बुलेट ट्रेन। तो बुलेट ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है वो जबरदस्त तरीके से किया जा रहा है और टारगेट दे दिए गए हैं। 2026 तक कहा जा रहा है एक छोटा सा हिस्सा उसमें ट्रायल शुरू हो जाएंगे, यानी डेडलाइन दे दी गई है और उस डेडलाइन को पूरा करने की पूरी कोशिश की जा रही है। कैमरामैन हेमंत के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।